जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 7 अगस्त 2022 को होने वाले शुक्र के राशि परिवर्तन के बारे में। शुक्र मिथुन राशि से निकलकर कर्क राशि में प्रवेश करेंगे। तो शुक्र का यह गोचर धनु राशि के लोगों के व्यापार, व्यवसाय, शिक्षा, स्वास्थ्य, पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन और दाम्पत्य जीवन को किस तरह से प्रभावित करेगा, जानेंगे सभी बातों के बारे में। दोस्तों, आगे बढ़ें, इससे पहले आपसे निवेदन है, हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और जुड़ जाएँ हमारे चैनल के साथ। शुक्रदेव को दैत्य गुरु भी माना जाता है। ये जातक की कुंडली में विवाह से लेकर संतान तक के योग बनाते हैं। लाभ का कारक ग्रह भी ग्रह भी शुक्र को माना जाता है और जीवन में सुख समृद्धि भी शुक्र के प्रभाव से आती है। शुक्र जो सूर्योदय से पहले और सूर्यास्त के बाद आकाश में अपनी चमक से एक विशेष पहचान रखते हैं। शनि, बुध व केतु के साथ इनकी मित्रता का संबंध है और ज्योतिष के अनुसार शुक्र ग्रह को प्रेम और अन्य भौतिक सुखों के कारक के रूप में जाना जाता है। शुक्रदेव 7 अगस्त 2022 की सुबह पांच बजकर बारह मिनट पर कर्क राशि में गोचर करेंगे और धनु राशि के लोगों के लिए शुक्र छठे और ग्यारहवें भाव के स्वामी हैं। इस गोचर काल के दौरान शुक्र आपके आठवें भाव यानी कि अनिश्चितता, अचानक परिवर्तन, विदेश यात्रा के भाव में गोचर करेंगे और यहाँ शुक्रदेव की दृष्टि आपके द्वितीय भाव पर होगी, जो कि आपके परिवार, धन और वाणी का भाव है। तो इस दौरान आपको अपने कार्य क्षेत्र में कड़ी प्रतिस्पर्धा करनी पड़ेगी। इस दौरान आप अपनी मेहनत और लगन से अपने शत्रुओं पर विजय प्राप्त करेंगे। आपका कोई भी शत्रु, कोई भी विरोधी आपके सामने नहीं टिक पाएगा। इस दौरान लेन देन करते समय सावधान रहना होगा। राजनीति के क्षेत्र से क्षेत्र से जुड़े लोगों को यह समय अनुकूल साबित होगा। वहीं जो लोग खुद का व्यवसाय कर रहे हैं, उन्हें इस दौरान कुछ उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए आपको हर लेन देन में सावधान रहना होगा। इसके अलावा धनु राशि के छात्रों को अपनी पढ़ाई में कुछ बाधाओं का सामना करना पड़ सकता है, तो ऐसे में लगातार मेहनत, निरंतर प्रयास करने की आवश्यकता है। इस राशि के जो लोग साझेदारी में व्यापार या व्यवसाय कर रहे हैं, उन्हें अपने साझेदार से सभी बातों को स्पष्ट करके चलना होगा, अन्यथा अन्यथा एक दूसरे के प्रति कोई ना कोई शंका बनी रहेगी, कोई बात मन में चलती रहेगी, जिसकी वजह से एक दूसरे के प्रति मन में खटास आने की संभावना बनेगी। इस दौरान परिवार का पूर्ण सहयोग मिलेगा। वाणी कटु हो सकती है, इसलिए बोलते समय अपने शब्दों का सोच विचार कर इस्तेमाल करें। इस दौरान जीवन साथी के स्वास्थ्य पर भी कुछ असर होगा, तो ऐसे में कोई भी परेशानी होने पर तुरंत चिकित्सक से सलाह अवश्य लें। तो दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। जय माता।